Friends, welcome back to my channel earthmom dehradun. I hope कि आप सब लोगों ने इस टाइम अपना फास्ट खोल लिया होगा। जिनके रोज़े हैं उन्होंने भी डिनर कर लिया होगा और जिनका आज नवरात्रों का पहला व्रत है उन्होंने भी फास्ट खोल लिया होगा। ज़्यादा आप लोगों को बोर ना करते हुए, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। तो मुझे लगा था कि राजा भैया का जो बाजा है वो थोड़ा ठंडा पड़ गया है या वो बाजा बजना बंद हो गया है, पर ऐसा लग रहा है कि राजा भैया का बाजा एक्चुअल में अब बजना शुरू हुआ है। तो शादी के जो बाजे बजे थे ना, वो कहीं ना कहीं फीके पड़ गए, क्योंकि असली बाजा तो अब बजने लगा है। क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले राजा भैया ने अपनी जो मम्मी की वीडियो रिलीज़ करी थी, मम्मी से रिलेटेड कुछ बातें बताई थी, बहना से रिलेटेड कुछ बातें बताई थी, और उसके बाद राजा भैया लग गए अपनी नॉर्मल व्लॉगिंग पे। लेकिन अब मैदान में उतर पड़े हैं राजा भैया के पापा। जी हाँ, वही पापा जिसके ऊपर राजा भैया को बहुत कॉन्फिडेंस था और अपनी हर वीडियो में वो यही बोल रहे थे कि मेरे पापा बहुत अच्छे हैं, मेरे पापा सब सच जानते हैं। लेकिन आज जब उनके पापा की वीडियो देखी तो वही पापा जिनकी अभी राजा भैया तारीफ़ करते हुए नज़र आ रहे थे, उन्होंने ही कुछ ऐसी ऐसी बातें बताई हैं जिन बातों को सुन के ना ऑडियंस बिल्कुल कंफ्यूज हो रखी है। क्योंकि राजा भैया की कहानी जब सुनी तो राजा भैया की कहानी रिलेटेबल लगी, जब मम्मी की कहानी सुनी तो उनकी मम्मी की कहानी रिलेटेबल लगी, और अब जब पापा अपनी कहानी सुना रहे हैं, अपना वर्जन सुना रहे हैं, तो वो रिलेटेबल लग रहा है। तो इस समय कंफ्यूजन इस बात की है कि आखिर इन तीनों में से सच बोल कौन रहा है, क्योंकि अगर देखा जाए तो तीनों ही ऐसे कैरेक्टर हैं जो मंझे हुए खिलाड़ी हैं, यानी कि एक्टिंग के मामले में, कोई भी क्लिप बनाने के मामले में बहुत मंझे हुए खिलाड़ी हैं। और ऐसे खिलाड़ियों की बातों पे यकीन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अगर हम बात सिर्फ ज़ुबान वाली बात पे करें तो ज़ुबान से कोई कुछ भी बोल दे, लेकिन वहाँ पे जो फैक्ट्स उस समय वीडियो के राजा ने दिखाए थे, जहाँ पे उनकी मम्मी जो है राजा को घर से बाहर निकलने के लिए बोल रही थी कि इस घर से बाहर निकल जा, उस बात को डिनाई करते हुए राजा के पापा ने ये बात बोली है कि वो शूटिंग का एक हिस्सा था, यानी कि उनकी मम्मी को वो कैरेक्टर प्ले करने के लिए बोला गया था, इसीलिए उनकी मम्मी ने ये सब चीज़ें करी थी। उनके पापा या उनके पेरेंट्स को इस बात का कोई आइडिया नहीं था कि ये जो चीज़ है ये इकट्ठी करी जा रही है आगे के लिए, उनका बोलना यही है। लेकिन अगर हम उस क्लिप को गौर से सुने तो वो क्लिप बहुत नेचुरल लग रही है, जिसमें वो अपने दामाद के बारे में बता रही है, जहाँ पे राजा ने जब बोला कि वो पिएगा क्या यहाँ पे आके, तो उसकी मम्मी ने बोला कि हाँ वो करेगा। तो वो बहुत रियल चीज़ लग रही है, मतलब देखने में ऐसा नहीं लगा कि वो किसी कंटेंट का कोई हिस्सा रहा होगा या कोई कंटेंट के लिए कोई वीडियो बनाई गई होगी। बट उनके पापा का कहना ये है कि वो कंटेंट का ही हिस्सा था जिसे हमारे अगेंस्ट अब यूज़ किया गया है।
उसके अलावा बहुत सारे और भी एलिगेशंस लगाए हैं। जैसे एक बात उनके पापा ने और बोली कि इसने अपने पेरेंट्स को कर्ज में तक डुबा दिया है। जहाँ पे ये अपनी तारीफ़ करते हुए नहीं थक रहे हैं कि उन्होंने अपने पेरेंट्स को बहुत अच्छी लाइफ दी, उनके लिए सारा खर्चा पानी किया, उनको महीने में 50-50 हज़ार रुपये, 1-1 लाख रुपए देते थे। वहीं पे अगर ये इतना अमाउंट अपने पेरेंट्स को देते थे तो आज उनके जो पेरेंट्स हैं वो कर्ज पे कैसे हैं। अगेन इस चीज़ का कोई प्रूफ नहीं है, ये उनके पापा की ही दी हुई स्टेटमेंट्स हैं। और अब सच बताऊं तो अब किसी भी controversy में, किसी भी स्टेटमेंट्स में ना बिलीव करने का, ट्रस्ट करने का मन नहीं करता, क्योंकि अगर सामने वाला एक बात बोलता है तो दूसरा बंदा उसे काउंटर करते हुए अपनी दूसरी बात बोलता है और प्रूफ्स के नाम पे किसी के पास कुछ नहीं होता। सिर्फ वर्बल तरीके से जो जितनी ऑडियंस को कन्विंस कर पाए, यहाँ पे वही हिसाब किताब चल रहा है कि पापा जो है वो अपनी ऑडियंस को कन्विंस कर पाए, बेटा जो है वो अपनी ऑडियंस को कन्विंस कर पाए। सिर्फ कन्विंस करने का खेल हो रहा है। जैसे वोट मांगने के लिए नेता नहीं कन्विंस कर देते, आप हमें वोट दो हम ये ये करेंगे, वही है। फैक्ट्स किसी के पास नहीं है, बोली हुई बातें चल रही हैं इस समय पे। तो वहाँ पे इनके जो पापा का कहना है वो ये कहना है कि इन्होंने ब्याज में कुछ 5% ब्याज में इन्होंने अपने बेटे को कुछ 1 लाख जाने 5 लाख रुपए दिलवाए खेत लेने के लिए। जो खेत इन्होंने अभी लिए ही नहीं, जिस खेत की अभी बातचीत चल रही है पर अभी तक वो खेत लिए नहीं, और उसके जो कर्ज वाले हैं वो इनके माता पिता को परेशान कर रहे हैं। राजा तो यहाँ से भाग के चले गए। अब मैं ये सोच रही हूँ कि राजा को 5 लाख रुपए कर्ज पे लेने की ज़रूरत क्या पड़ी, क्योंकि कंटेंट उनका बहुत अच्छा चलता है, हर जगह से इनकम उन्हें बहुत अच्छी आती है, तो उन्हें 5 लाख रुपए ब्याज पे लेने की क्या ज़रूरत पड़ी? क्योंकि अब उनकी इतनी अच्छी खासी जान पहचान तो है ही कि वो अगर किसी से मांगते तो I think उन्हें पापा से नहीं अपने आप ही वो ये 5 लाख रुपए अरेंज कर देते। लेकिन उसके बाद भी उनके पापा का कहना है कि उन्होंने इंटरेस्ट पे उसको 5 लाख रुपए दिलाए हैं, 5% इंटरेस्ट पे। और सुनिए, कहानी में भी बहुत सारी चीज़ें हैं। उसके बाद इनके पापा से पूछा जाता है कि क्या वाकई में आप अपनी बहू को मारना चाहते थे, आप अपने बेटे को मारना चाहते थे, क्योंकि आपके बेटे ने तो यही बोला है कि आपकी जो बीवी है वो उन्हें मारना चाहती थी। तो इनके पापा ने बोला मेरी बीवी तो इस पर जान छिड़कती थी, मेरी बीवी तो इसके लिए हमसे लड़ती थी, मुझसे लड़ लेती थी, वो तो इस पर जान छिड़कती थी, जो ये कहता था वो वो करती थी, वो कैसे मार सकती थी। इतनी धूमधाम से हमने इसकी शादी कराई तो हमने क्या मारने के लिए वो शादी कराई थी? ये इनके पिताजी का कहना है। उसके बाद इनके पिताजी से पूछा गया तो फिर क्यों हुआ राजा ऐसा, अचानक राजा को क्या हुआ? तो उसके पापा कहते हैं कि राजा पे जो है जादू कर दिया है, उसकी वाइफ ने जादू कर दिया है, और जो उसकी वाइफ के पेरेंट्स हैं यानी कि मम्मी पापा, वो जादूगर हैं, और उन्होंने किसी मंदिर में ये इच्छा मांगी थी, मतलब मनोकामना मांगी थी कि अगर राजा अपना घर छोड़ के इनके पास आ जाता है तो वहाँ पे जाके ये मनोकामना जब मांगते तो वो चीज़ पूरी करेंगे।
तो वही जो मंदिर का भी वीडियो आया कि वहाँ पे इन्होंने अपनी मनोकामना इनकी पूरी हो गई, राजा को हमसे अलग कर दिया, हमसे दूर कर दिया, तो उसी का मनोकामना का जो है ये वहाँ पे करने के लिए गए थे पूजा पाठ। ये इनके पापा का बोलना है। वेल, मैं आप सबको बता देती हूँ, पढ़ी लिखी ऑडियंस है, जादू टोने जैसी चीज़ों में प्लीज़ आप लोग बिलीव मत करना। तो बस सुन लो आप, जो सामने वाला कह रहा है वो सुन लो, लेकिन अंधाधुन इस अंधविश्वास में बिलीव मत करना, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी वीडियो के माध्यम से किसी को भी इस चीज़ का ज़रा भी ऐसा लगे कि वाकई में क्या दुनिया में अंधविश्वास है, और वो भी जादू टोना जैसा अंधविश्वास, तो थोड़ा सा देख के। उसके बाद इनके पापा से एक और चीज़ पूछी गई कि क्या आपकी बेटी ने भाग के शादी करी थी, क्या आपने अपनी बेटी की शादी में जो उसे भगाने में आप लोगों का हाथ है, क्योंकि राजा ने यही बोला है कि उनकी बहन को भगाने में आप लोगों का हाथ है, आप लोगों ने उसको भगाया। तो उसके पापा ने साफ बोला कि हमारी बेटी तो कभी भागी ही नहीं थी, मतलब इनकी बेटी घर से भागी ही नहीं थी, इनफैक्ट वो किसी को पसंद करती थी, और आजकल लव मैरिज जो है वो बहुत नॉर्मल है, तो हमने अपनी खुशी से सबने मिलके उसकी शादी करवा दी मंदिर में सामाजिक तौर पे, लेकिन हमारी बेटी जो है वो भागी नहीं थी। वेल, ये दो बहुत बड़े बड़े स्टेटमेंट इनके पापा ने दे दिए हैं कि एक स्टेटमेंट तो ये कि जो वीडियो राजा ने अपनी व्लॉग में चलाई थी वो वीडियो एक कंटेंट था। दूसरा कि जो इनकी बहन को ये बता रही मेरी बहन भाग गई थी, उसके लिए इनके पापा ने साफ मना कर दिया है कि बहन तो कभी भागी ही नहीं थी, मंजूरी के साथ उसकी शादी करवाई गई थी। तो यहाँ पे बहन का कैरेक्टर जो पेरेंट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर करते हुए नज़र आ रहे हैं। अपनी बेटी का कैरेक्टर उन्होंने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि उसकी जो शादी हुई थी वो हमारी मंजूरी से हुई थी, लव मैरिज हुई थी, लेकिन वहीं पे अपनी बहू के ऊपर उन्होंने बहुत सारे आरोप लगा दिए, जादू टोना करती है, बहला दिया, फुसला दिया, हमारे बेटे को ले जाना ही चाहती थी, यही वो चाहती थी और उसने वो कर दिया। तो ये चीज़ें अभी हो रही हैं। हमें लगा था कि माँ की जो वीडियो आई है उसके बाद चीज़ें थम जाएंगी, रुक जाएंगी, लेकिन अभी चीज़ें कुछ थम रुक नहीं रही है। इनके पापा मम्मी के पास फ़िलहाल कोई रोज़गार नहीं है अपने घर का खर्चा चलाने के लिए। तो वहाँ पे जब इनसे पूछा कि अब खाएंगे पिएंगे क्या, कैसे सर्वाइव करेंगे, तो कहते कि हमारी बेटियां हैं वो करेंगी। तो चलिए ये भी देख लेंगे कि अगर बेटियां हैं और अगर बेटी के दम पे आज बेटी को तो प्रोटेक्ट कर लिया, लेकिन अगर बहू को बदनाम कर दिया, क्योंकि मैं अभी तक बता रही हूँ कि फैक्ट्स किसी ने भी नहीं दिखाए, वर्बल बात हो रही है। तो जनरल एक बात करते हैं कि अगर इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि बेटियाँ देख लेंगी तो बेटियों की जर्नी भी देखेंगे कि बेटियाँ अपने माँ बाप के लिए कितना कर लेती हैं और कितना देख लेती हैं। क्योंकि इस चीज़ में मुझे थोड़ा सा डाउट है कि यहाँ पे इन्होंने अपनी बेटी को और बेटी की जो भागने वाली चीज़ है उसे सिर्फ छुपाने की कोशिश करी है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो सबसे सबसे पहले आके बेटी का पति तो वीडियो बना ही रहा था ना, इनका जवाई वो तो डे वन से वीडियो बना रहा है, तो सबसे पहले आके इनका जवाई जो है, इनका दामाद जी जो है, वो आके इस बात को डिनाई करते कि हम कब भागे थे, हम तो कभी नहीं भागे। अगर आप किसी की सामाजिक तौर पे हुई हुई शादी के ऊपर ये आरोप लगा दो कि इन्होंने भाग के शादी करी, तो वो बंदा तिलमिलाते हुए सबसे पहले वीडियो के आगे आके यही बोलेगा कि ये झूठ बोल रहा है, हमने तो भाग के शादी करी नहीं। लेकिन ना बहन की तरफ से ऐसा कोई स्टेटमेंट आया था, ना भाई की तरफ से आया था। और अब इतने दिन के बाद पापा ने उस चीज़ पे सफाई नामा प्रस्तुत किया है कि बेटी ने तो भाग के शादी की ही नहीं थी। तो मतलब कि उस 15 साल की बेटी की शादी कराने में आप सब लोगों का इन्वॉल्वमेंट था। यहाँ पे पापा ने अपने ऊपर सारी गलती ले दी है। पहले गलती बेटी की निकल रही थी कि उसने अपनी मर्जी से भाग के शादी करी, लेकिन अब गलती तो पापा मम्मी की निकल जाती है, पेरेंट्स की निकल जाती है कि आपने कैसे 15 साल की उम्र में अपनी बेटी की शादी करा दी, भले ही वो लव मैरिज थी। क्या आप 2-3 साल रुक के अपनी बेटी की शादी नहीं करवा सकते थे? इतनी जल्दबाजी क्या थी? आप इस जल्दबाजी में क्या बताओगे? आपकी राजा की वजह से जल्दबाजी थी। इस जल्दबाजी का रीज़न भी बता देना अंकल जी। अंकल जी आजकल बहुत फॉर्म में है, बहुत सारे क्वेश्चंस का जवाब दे रहे हैं और जो अंकल से क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो बहुत सारी हेल्प कर रहे थे उनको याद दिलाने में कि अच्छा अब ये बोलना है, अच्छा अब ऐसे बोलना है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि राजा बिल्कुल 100% सही होगा। Definitely he is a content creator, he knows कि how to play with the audience, वो जानते हैं, कंटेंट बनाते हैं। लेकिन मैं ये भी नहीं मान सकती कि 100% राजा गलत होंगे। कुछ ना कुछ लोचा तो इधर साइड भी है और डेफिनेटली है कि यहाँ पे बहन की तो हर चीज़ को प्रोटेक्ट किया जा रहा है और सारे के सारे एलिगेशंस उठा के राजा पे डाल दिए जा रहे हैं। यहाँ तक कि ये तक फैला दिया जा रहा है कि उसके चैनल को अनसब्सक्राइब कर दो, उसके चैनल को ये कर दो, उसके चैनल को वो कर दो। चलो अगर इन केस उसके चैनल को कुछ हो भी गया, ख़त्म भी हो गया उसका चैनल, तो तब क्या इसके परिवार वाले सुकून से रह लेंगे? अच्छा लगेगा ही नहीं कि इनके बेटे की रोज़गार छिन गया, इनका बेटा दाने दाने को मोहताज हो गया, कर्ज अलग बेटे पे चला हुआ है, तो क्या तब इनके पेरेंट्स की आत्मा को, दिल को सुकून मिल जाएगा? क्या माता पिता या बच्चों का अब जो ज़रिया रह गया है वो यूट्यूब ही रह गया है एक दूसरे से रिवेंज लेने का, बदला लेने का। कैसे बदला लेना है बच्चों से? उनका यूट्यूब का करियर ख़त्म कर दो, बदला पूरा हो जाएगा। कैसे बदला लेना है पेरेंट्स से? उनको यूट्यूब पे आके बदनाम कर दो, बदला ख़त्म हो जाएगा। तो ये जो यूट्यूब का प्लेटफॉर्म है ना, इसको रिवेंज लेने का ना एक जगह बना दी गई है जहाँ पे आप पर्सनल मुद्दे सॉल्व नहीं कर रहे हो, यहाँ पे आप सामने वाले को फिनेंशियली मॉनेटरी हार्म पहुँचाने के लिए बस प्लानिंग्स करते रहते हो। प्लानिंग्स। क्या यूट्यूब का चैनल ख़त्म होने के बाद इनको उनका बेटा वापस मिल जाएगा? जिस तरीके का यहाँ पे प्रचार प्रसार चल रहा है, उसके साथ ये कर दो वो कर दो, क्या इससे उनको उनका बेटा वापस मिल जाएगा? इनफैक्ट इस चीज़ से उन लोगों के रिश्ते में और ज़्यादा डिफरेंसेस क्रिएट हो जाएंगे और ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। एक तरफ कहते हैं कि इसकी माँ अपने बेटे को कभी बाहर निकाल ही नहीं सकती, जान देती है, तो वो माँ कैसे चाहेगी कि उसका बेटा जो है वो सड़क पे आ जाए, यहाँ से वो बेटा यहाँ पे आ जाए गिरता हुआ, कौन सी माँ चाहती है?
तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं। आप लोग ज़रूर अपना वर्जन मुझे बताना, because मैं इनके व्लॉग ज़्यादा फॉलो भी नहीं करती। बट येस, कुछ सब्सक्राइबर चाहते थे कि मैं राजा पे व्लॉग पे जो है अपडेट्स दूँ, तो मैंने आप सबको अपडेट्स दिए। बट आप लोग ज़रूर बताना कि आपको क्या लगता है कि इस पूरी जो चल रही है इस खिचड़ी, इसमें कितने परसेंट सही राजा होगा और कितने परसेंट सही इनके पेरेंट्स होंगे या इनकी बहन होगी। थोड़ा सा प्रकाश अपने अपने विचारों का भी कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर डालना, क्योंकि कभी कभी जब मेरा दिमाग काम नहीं करता तो मेरी को पता है जनता तो जनार्दन है, आप लोगों का दिमाग बहुत ज़्यादा काम करता है। तो do comments, उसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन वीडियो में इससे आगे की चीज़ें डिस्कस करेंगे। तब तक जो चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, वीडियो पसंद आई तो लाइक भी करना, और इसी तरीके से मैं आप सबके लिए मज़ेदार रिएक्शन वीडियोज़ लेके आती रहूँगी। आपका भी कोई ऐसा व्लॉगर है जिस पर आप चाहते हैं कि रिएक्शन वीडियोज़ बने तो वो भी मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching earthmom dehradun.